How to regain your lost motivation with the help of NLP technique. आज मैं इस वीडियो में इसी टॉपिक के ऊपर बात करने वाला हूँ। बहुत सारे लोगों ने मुझे ये कहा है कि सर, ज़िंदगी का एक ऐसा समय था जब हम बहुत ज़्यादा motivated फील करते थे, एक्साइटमेंट था हमारे अंदर और ऐसा लगता था कि everything is possible for me, यानी कि दुनिया में कुछ भी ऐसा नहीं है जो इम्पॉसिबल है, चाहे वो फाइनेंसेस क्रिएट करना हो, सक्सेस क्रिएट करना हो, किसी एग्ज़ाम को क्रैक करना हो या अपनी ज़िंदगी को अपने वे में डिज़ाइन करना हो, एंटरप्रेन्योर बनना हो। लेकिन आज वो Motivation लेवल डाउन हो चुका है। अब हमें ऐसा लगता है कि वो Motivation कल की बात थी और उसे वापस रीगेन नहीं किया जा सकता और बहुत समय से ज़िंदगी ऐसी ही निकल रही है। अगर आप भी ऐसा फील करते हैं या आपकी ज़िंदगी में कोई भी ऐसा टाइम था जब आप बहुत motivated थे, तो आप उस Motivation को वापस लेके आ सकते हैं। आज मैं आपके साथ उसी NLP टेक्निक को शेयर करने वाला हूँ। मेरा नाम वेद है, मैं लास्ट 12 ईयर से in the field of mind programming work कर रहा हूँ। I have been helping common people to celebrities create a change in their life, जिसमें वो अपनी ज़िंदगी में अपने चैलेंजेस से, अपने प्रॉब्लम से खुद को बाहर निकाल पाते हैं और अपने गोल्स को अचीव कर पाते हैं। मैं चाहता हूं कि इसके पहले मैं आगे बढ़ूं, आप इस चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लें अगर आपने नहीं किया है तो, so that you can watch every video. अब आइए समझने की कोशिश करते हैं। NLP यानी कि न्यूरो लिंग्विस्टिक प्रोग्रामिंग ये कहता है कि you already have the resources you need, यानी कि आपको अपनी ज़िंदगी में जो भी रिसोर्सेज चाहिए। और जब NLP में हम रिसोर्सेज की बात करते हैं तो NLP में रिसोर्सेज का मतलब होता है रिसोर्सफुल state ऑफ mind, यानी कि पॉजिटिव मनोदशा। State ऑफ mind को हम मनोदशा कहते हैं। तो रिसोर्सफुल state ऑफ mind के एग्जाम्पल क्या क्या हैं? Confidence, love, joy, courage, happiness, ये सभी चीज़ें एग्जाम्पल हैं पॉजिटिव state ऑफ mind के या रिसोर्सफुल state ऑफ mind के। In the same way motivation भी एक रिसोर्सफुल state ऑफ mind है। कभी आप बहुत ज़्यादा motivated फील करते थे, आज आप motivated नहीं फील कर रहे हैं, तो NLP ये कहता है कि you already have the resources you need. That means कि आपके अंदर Motivation का रिसोर्स है, सिर्फ फ़र्क इतना हुआ है कि उस रिसोर्स का कनेक्शन कट गया है, यानी कि वो रिसोर्स डिसकनेक्ट हो गई है आपकी आज की सिचुएशन से। पास्ट में तो वो Motivation था, लेकिन आज प्रेजेंट सिचुएशन में आपको वो Motivation चाहिए और वो Motivation आज आप फील नहीं कर पा रहे, आज आप उस Motivation को एक्सपीरियंस नहीं कर पा रहे। तो जो NLP का प्री सपोजिशन कहता है कि आपके पास ऑलरेडी रिसोर्सेज है, उसको अगर हम अपनी ज़िंदगी में इम्प्लीमेंट करना चाहें कि अगर वो रिसोर्स मेरे पास है, ये वैसा ही है जैसे आपके बैंक अकाउंट में बहुत सारा पैसा पड़ा हुआ है, आज आप फाइनेंशियल चैलेंजेस में हैं क्योंकि उस बैंक अकाउंट का पासवर्ड आप भूल चुके हैं या जिस तरह से आप उस बैंक अकाउंट को एक्सेस कर सकते थे वो आज लिंक किसी वजह से ब्रेक हो गया है, कट हो गया है और आप उसे एक्सेस नहीं कर पा रहे। अगर आप उसे री एक्सेस कर सकें तो आपकी फाइनेंशियल प्रॉब्लम्स, चैलेंजेस ख़त्म हो जाएंगी।
इन द सेम वे आज आपको Motivation की ज़रूरत है, उसके लिए आप बार-बार बहुत सारे मोटिवेशनल स्पीकर्स की वीडियोस देखते हैं, कुछ समय तक motivated फील करते हैं, वापस आप वहीं पहुंच जाते हैं जहां पे आप थे। अगर आपके साथ ऐसा है तो आपको समझना पड़ेगा कि एक्सटर्नल Motivation एक लेवल तक ही काम करता है। वो भी काम इसलिए करता है क्योंकि एक्सटर्नल Motivation इंटरनली आपको इन्फ्लुएंस करता है, आपको चेंजेस क्रिएट करते हैं, आपके mind के अंदर की कुछ इमेजेस, कुछ वीडियोस, कुछ साउंड्स बदल जाती हैं। आई कांट do it से आई कैन डू इट हो जाता है और आप motivated फील करने लगते हैं। लेकिन अगर एक्चुअली आपको Motivation को एक्सपीरियंस करना है तो external motivation will not work for a long time. ज़्यादा समय तक एक्सटर्नल Motivation काम नहीं करता। आपको एक्चुअली इनर Motivation क्रिएट करना पड़ेगा या इनर Motivation को एक्सेस करना पड़ेगा जो ऑलरेडी आपके पास है। और वो आप एक्सेस कैसे करेंगे, इसके लिए आपको क्या करना है, आपको अपने लाइफ के उस इवेंट में इंटीग्रेट होना है, एसोसिएट होना है जब आप ऑलरेडी motivated थे, राइट। और उन एक्सपीरियंसेस को अपने अंदर अब्जॉर्ब कर लेना है और आज के समय में वापस आना है और उसी Motivation के साथ आपको अपनी आज की ज़िंदगी को विजुअलाइज करना है। तो ये तो उसके स्टेप्स हैं, यानी कि go into the time, access those resources and bring them back in present time. अब इसे करते कैसे हैं, आइए शुरू करते हैं। मेरे साथ इस टेक्निक को करने की कोशिश करिए और ज़रूर मुझे comment सेक्शन में बताइएगा कि what is the level of your motivation now, यानी कि आपका Motivation लेवल अगर 1 से 10 के स्केल पे मेज़र करना हो तो अगर अभी आप अपने प्रेजेंट सिचुएशन को देखें तो आपके Motivation का लेवल क्या है on the scale of 1 to 10, जहाँ पे 1 लोएस्ट है, 10 हाईएस्ट है। और आफ्टर द टेक्निक फिर से आप अपने अंदर चेक करेंगे कि how much motivation do you feel now, और आपको बताना है कि अब वो लेवल कहाँ पहुँच गया। जैसे सपोज करो कि पहले वो 2 या 3 के लेवल पे था, लेकिन आफ्टर द टेक्निक वो पहुँच गया है 9 या 10, तो आपको बताना है कि थ्री डैश टेन और 9। और स्पेसिफिकली अगर आपने कुछ एक्सपीरियंस किया या आपके अंदर जो चेंज आया वो आपको क्यों लगता है, क्यों आया, वो ज़रूर comment सेक्शन में लिखिएगा, राइट। तो आइए शुरू करते हैं। और सबसे पहले आपको क्या करना है, इस टेक्निक को करने के लिए आपको अपनी बैकबोन को स्ट्रेट करके बैठना है, यानी स्ट्रेटन योर बैकबोन, अपने शोल्डर्स को वाइड रखना है, अपने चेहरे पे एक बहुत प्यारी सी एक अच्छी सी स्माइल रखनी है, right. Now if you want you can close your eyes और if you want you can keep them open. Both are going to help you concentrate deeply, यानी कि दोनों ही आपको डीपली कॉन्सेंट्रेट करने में मदद करने वाली है, चाहे आप आंखें खुली रखें या आप आंखें बंद कर लें। बहुत सारे लोग आंखें बंद करके ज़्यादा कॉन्सेंट्रेटेड फील करते हैं, राइट। नाउ Think of a time, अपनी ज़िंदगी के किसी ऐसे टाइम के बारे में सोचिए, किसी लाइफ के ऐसे मोमेंट के बारे में सोचिए जब आप बहुत ही ज़्यादा motivated थे, राइट? हो सकता है आप में से किसी इंसान के मन में ये सवाल आ रहा हो, मुझे तो ऐसा कोई समय याद नहीं आ रहा। तो you can create an imaginary event, आप एक इमेजिनरी इवेंट क्रिएट कर सकते हैं जिसमें आप बहुत ही ज़्यादा motivated होते अगर वो इवेंट रियल में हो रहा होता है, क्योंकि आपके mind के लिए रियलिटी और इमेजिनेशन में कोई भी फ़र्क नहीं है। विविडली इमेजिन जब हम किसी चीज़ को करते हैं तो हमारे mind के लिए वो रियलिटी जैसा हो जाता है, right? So think of some time of your life और think of an event of your life जहाँ पे आप बहुत ही ज़्यादा motivated थे। मे बी आप कभी स्टेज पे परफॉर्म करने जा रहे थे, या मे बी स्पोर्ट्स में आपने कुछ बहुत अच्छा किया था, या आपने अपनी ज़िंदगी में कोई रिस्पॉन्सिबिलिटी ली थी, मे बी किसी को हेल्प करने की, किसी की जान बचाने की, या मे बी आप जहाँ पे रहते हैं सोसाइटी में आपने किसी पर्टिकुलर रिस्पॉन्सिबिलिटी को लिया था कि ये रिस्पॉन्सिबिलिटी मैं पूरी करूँगा या मैं पूरी करूँगी। आपके अंदर एक लीडरशिप थी। Just, just think of any such situation, किसी भी सिचुएशन में जिसमें आप बहुत ही ज़्यादा motivated थे, जिसमें आपका एनर्जी लेवल हाई था। Great, wonderful. Now go into the time, उस समय में जाइए, उस समय में जाइए, महसूस करिए अपने आप को उसी समय में, अपनी उसी बॉडी में, यानी कि जैसे आप फिजिकली उस समय थे, जो आपकी एज थी, जिस तरह के आप सिचुएशन में थे। Find yourself, your awareness in that earlier version of you, यानी कि आपके उसी प्रीवियस वर्जन में आप इंटीग्रेट हो जाओ and just start to feel that you are there again in the same event. उसी इवेंट में, उसी सेम सिनेरियो में आप अभी के अभी वहाँ पे हैं। And this is kind of hypnotic, इसलिए आप बहुत ही ज़्यादा डीपली एक्सपीरियंस कर पाएंगे। अगर आपने आंखें बंद की हैं तो that is even more amazing. So now देखिए कि आप किस तरह के माहौल में हैं जब आप उस समय में जा चुके हैं। एग्जैक्टली आपके चारों तरफ कौन से लोग हैं, क्या सिनेरियो है, क्या सिचुएशन है उस पर्टिकुलर समय, उस इवेंट में वो क्या है जो आप देख रहे हैं, आपके चारों तरफ का नज़ारा क्या है। Just, just recall all those things as if आप उस इवेंट को अभी दोबारा जी रहे हैं। Great, wonderful. अगर वहाँ कुछ लोग थे तो वो कौन से थे, उनके चेहरों को देखिए, उनकी आंखों को देखिए, किस तरह के कपड़े लोगों ने पहने हुए थे। हो सकता है आपको बहुत क्लियरली याद ना आए, लेकिन कुछ एहसास आपको होगा। वो किस तरह की सिचुएशन थी, वो किस तरह की जगह थी, what kind of place it was.
Yes, great, wonderful. और देखिए, क्योंकि अब आपके पास वाइड व्यू है, यू कैन सी एवरीथिंग। आप उस समय में पहुंच चुके हैं और आप सब कुछ देख सकते हैं जो शायद आपने उस समय नहीं देखा था, वो भी अब आप देख सकते हैं। So see all what you saw at that particular time. उस समय आपने जो भी देखा था उनको देखना शुरू करिए। और जब आप इन चीज़ों को देख रहे हैं, start breathing in the same way you were breathing, यानी कि आप वैसे ही सांस लेना शुरू करिए जैसे मानो आप उस समय सांस ले रहे थे। जब आप बहुत motivated थे, बहुत एक्साइटेड थे, आपके अंदर बहुत ताकत थी, उस समय आप कैसे सांस ले रहे थे। Start to breathe in the same way. शायद गहरी स्ट्रेंथनिंग ब्रेथ्स थी आपकी, वैसे ही ब्रीद करना शुरू करिए। Great, wonderful. और उस समय किस तरह की आवाज़ें थी चारों तरफ? जो आपका हाई Motivation है, उस Motivation के लिए क्या किसी का कोई स्टेटमेंट है जिसने रोल प्ले किया था? हो सकता है किसी ने कुछ पिंचिंग बात कही थी आपको और आपने कहा था कि यस, मैं आपको करके दिखाता हूँ या करके दिखाती हूँ। Great, wonderful. या हो सकता है किसी ने आपको इनकरेज किया था और आप बहुत motivated थे, yes you can do it, तुम नहीं करोगे तो कौन करेगा। Yes, explore all those sounds. अगर वहाँ पे कुछ म्यूज़िक थी, वहाँ पे कुछ भी था, कोई भी साउंड थी, तो उस साउंड को वापस सुनना शुरू करिए, हाई डेफिनेशन में सुनना शुरू करिए, as if the sound is being played right now. आप उसी इवेंट में हैं और आप वो सब देख रहे हैं जो आपने देखा था, आप वो सब सुन रहे हैं जो आपने सुना था। Great, wonderful. और अपने अंदर एक कन्वर्सेशन स्टार्ट करिए कि आई कैन डू एवरीथिंग, हर चीज़ मेरे लिए पॉसिबल है, मैं नहीं कर पाऊंगा तो कौन कर पाएगा। Yes, great, wonderful. And now try to identify कि आपके अंदर वो जो Motivation की फीलिंग है वो बॉडी के किस पार्ट में है, क्योंकि फीलिंग बॉडी के किसी न किसी पार्ट में प्रोड्यूस होती है, जनरेट होती है और वो रुकी नहीं रहती, वो मूव करना शुरू करती है। It starts to move in some form of spiral और सर्कल्स, किसी सर्कल के फॉर्म में या स्पाइरल के फॉर्म में, या स्प्रेड होती रहती है। यानी आपके पूरे एग्जिस्टेंस में, आपके बॉडी के एक एक सेल में वो फीलिंग स्प्रेड होती चली जाती है। And right now try to feel those feelings, उन्हीं फीलिंग्स को वापस फील करना, महसूस करना शुरू करिए। Great, wonderful. And make those feelings 10 times, 20 times, 100 times stronger. उसी फीलिंग को वापस 10 times, 20 times, 100 times stronger करिए। Make them stronger and stronger and more powerful, और भी ज़्यादा पावरफुल, और भी ज़्यादा स्ट्रॉन्ग करिए। Great, wonderful.
And just feel, जैसे मानो कि ये पूरा का पूरा Motivation, ये पूरी की पूरी एनर्जी आपके बॉडी के एक एक सेल में अब्जॉर्ब हो रही है। जैसे स्पंज पानी को सोख लेता है, इन द सेम वे आपके बॉडी का एक एक सेल इस एनर्जी को अब्जॉर्ब कर रहा है और ये वाइब्रेट कर रहा है with lots and lots of positive energy. बहुत सारी पॉजिटिव हाई मोटिवेशनल एनर्जी के साथ, कॉन्फिडेंस के साथ आपके बॉडी का एक एक सेल वाइब्रेट कर रहा है and you are absorbing all these wonderful energies. क्या बात है, अमेजिंग। और इस सारी एनर्जी को अपने अंदर कंटेन करते हुए now just fast forward your life, अपनी ज़िंदगी को फास्ट फॉरवर्ड करिए। जैसे हम किसी बुक के पेजेस को फ्लिप करते हैं और वापस उस पेज पे आ जाते हैं जहाँ पे हमने बुक मार्क लगाया था। सो, अब आप इस पेज पे आ जाइए अपनी ज़िंदगी के, जहाँ पे आज आपकी ज़िंदगी है। And now just when you reach, when you arrive this particular moment of your life, जहाँ पे आपकी आंखों के सामने आपकी ज़िंदगी की आज की तस्वीर अनफोल्ड हो रही है, start to find the inner motivation जो आपने अभी कलेक्ट किया है अपने अंदर की अब इस Motivation के साथ आप काम कर रहे हैं। And now visualize yourself doing all the things that you need to do, यानी कि आप अब उन सारी चीज़ों को विजुअलाइज करना शुरू करिए, उस एनर्जी को, उस Motivation को फील करना शुरू करिए। आप देखिए कि कैसे आप एक्सरसाइज कर रहे हैं, कैसे आप अपने गोल्स के लिए वर्क कर रहे हैं, कैसे आप अपने टास्क को पूरा कर रहे हैं, कैसे आप अपनी ज़िंदगी में नए टारगेट सेट कर रहे हैं और आप उनको अचीव कर रहे हैं। Whatever you want to do in your life, do all what is needed. हर वो चीज़ करना शुरू करिए हाई Motivation के साथ जो आपकी ज़िंदगी को एक बेहतर डिज़ाइन दे सकती है, जो आपकी ज़िंदगी को ट्रांसफॉर्म कर सकती है। And visualize all these wonderful things, और आपके मन के अंदर वो कम्युनिकेशन लगातार चल रहा है, I can do everything, everything is possible for me, सब कुछ मेरे लिए पॉसिबल है, मैं नहीं कर पाऊंगा तो कौन कर पाएगा, I am able to do everything in my life, मेरे अंदर वो सारी कैपेबिलिटी है, वो सारी पावर्स हैं। और अपने आप को राइट नाउ विजुअलाइज करिए, देखिए अपने आप को उन सारे बैरियर्स को तोड़ता हुआ जो बैरियर्स आपको रोक रहे थे ज़िंदगी में। वाह, wonderful, enjoy all these wonderful experiences. इन सारे एक्सपीरियंसेस को एंजॉय करिए right now, right at this moment. क्या बात है, अमेजिंग। और मुझे पता है कि अभी आप महसूस कर रहे हैं कि आपकी ज़िंदगी में कुछ बदल चुका है। You are not the same person. Great, wonderful. And now before you come back, you come out of this technique, मैं चाहता हूं कि आपका जो Motivation का लेवल है आप उसे दोबारा चेक करें कि what is the level now on the scale of 1 to 10, what is the level now. Great, wonderful. और अगर आपने आंखें बंद की थी तो आप आंखें खोल सकते हैं, राइट।
Comment section में जाइए, मुझे बताइए कि इनिशियली आपके कॉन्फिडेंस का लेवल कहाँ था और उसके बाद आपके कॉन्फिडेंस का लेवल कहाँ पहुँच गया, राइट। मैं चाहता हूँ कि आप ये दोनों चीज़ें ज़रूर शेयर करें। And how was your experience, अपना एक्सपीरियंस शेयर करें, राइट। NLP एक बहुत ही ज़्यादा पावरफुल साइंस है, एक ऐसा टूल है जो हमारे इस mind को रीप्रोग्राम कर सकता है। आप अपनी ज़िंदगी से सारे चैलेंजेस को जड़ से उखाड़ के बाहर फेंक सकते हैं और आप उन गोल्स को अचीव कर सकते हैं जिन्हें आप अचीव करना चाहते हैं। आप अपनी ज़िंदगी को एक नया डिज़ाइन दे सकते हैं, एक नई ज़िंदगी क्रिएट कर सकते हैं। So invest your time, your money, your effort in learning this science. आप मेरे साथ इस साइंस को सीख सकते हैं। मेरी अभी वर्कशॉप्स होती रहती हैं Delhi और Mumbai में। मेरी वेबसाइट पे आप डिस्क्रिप्शन में जाइए, वहाँ पे लिंक है, आप चेक करिए। Delhi Mumbai में लाइव वर्कशॉप में आप आ सकते हैं। आप ऑनलाइन कोर्स के थ्रू इस प्रोग्राम को ज्वाइन कर सकते हैं जहाँ पे वीकली वीडियो कॉन्फ्रेंस मैं करता हूँ, राइट। और बहुत सारी और नई अनाउंसमेंट हैं जो आप मेरे साथ टच में हैं तो आपको मिलती रहेंगी। सोशल मीडिया पे मुझे इंस्टाग्राम, फेसबुक, इन सब जगहों पे आप फॉलो कर सकते हैं, आप मेरे साथ कनेक्ट हो सकते हैं, right. So this is so amazing, मुझे बहुत अच्छा लगा आप लोगों के साथ ये टेक्निक शेयर करके। I really wish that this techniques helps you out. आपकी ज़िंदगी के जो भी चैलेंजिंग सिचुएशंस हैं उसमें आपको ज़रूर हेल्प करे to create the motivation that you want and live the life that you deserve. I will see you in the next video और in the next YouTube live and hopefully in the workshop.